Hello friends, welcome to my YouTube channel my own studyhub Amit. Friends, आपको मिल रहा है यहाँ पर Reasoning का कंप्लीट सॉल्यूशन। तो मेरे साथ बने रहने के लिए करना होगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाकर दबाना होगा ऑल पर, ताकि आपको रेगुलर अप टू डेट्स मिलती रहे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं
analogy test Type-1 का प्रश्न 61 से देखने वाले। तो फ्रेंड्स, प्रश्न है मेरा कि जिस प्रकार तालाब का संबंध स्थिर पानी से है, उसी प्रकार नदी का संबंध किससे है? क्या आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि जिस प्रकार तालाब का संबंध, जिस प्रकार तालाब का संबंध स्थिर पानी से है। फ्रेंड्स, कह रहा है यहाँ पर कि जिस प्रकार तालाब का संबंध किससे है, स्थिर पानी से है। जिस प्रकार तालाब का संबंध स्थिर पानी से है, स्थिर पानी से है, उसी प्रकार ए नदी का संबंध किससे है, उसी प्रकार नदी का संबंध किससे है। फ्रेंड्स, प्रश्न यहाँ पर कि जिस प्रकार तालाब का संबंध स्थिर पानी से है, उसी प्रकार नदी का संबंध किससे। तो फ्रेंड्स, आप ध्यान से देखेंगे, चूंकि यह चैप्टर का नाम ही है एनालॉजी, तो एनालॉजी का मीनिंग ही होता है सादृश्य, यानी जो गुण आपको इस दोनों के बीच दिखाई दे रहा है उसी वही गुण आपको नदी और जो आपका आंसर होगा उसके बीच दिखाई देना चाहिए। तो यहाँ पर कह रहा है आपको कि तालाब का, जिस प्रकार तालाब का संबंध स्थिर पानी से, तो नदी का संबंध किससे। तो फ्रेंड्स, आपको पता होगा कि तालाब का पानी जो होता है क्या होता है, स्थिर होता है, यानी तालाब में स्थिर पानी होता है, तालाब में स्थिर पानी होता है। तो नदी में कौन पानी होता है, नदी में किस तरह का पानी होता है? तो ऑप्शन देखेंगे, लिखा हुआ है वर्षा का पानी, पीने का पानी, प्रवाही पानी, शुद्ध पानी और सिंचाई का पानी। यानी आपका आंसर यहाँ पर प्रवाही पानी होगा, प्रवाही यानी बहते हुए पानी, तो नदी में प्रवाही पानी होगा। फ्रेंड्स, आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन 3 हो जाएगा। क्योंकि वीडियो थोड़ा धुंधला दिखाई दे रहा है लाइट के कारण, लेकिन आप प्रश्नों को समझने का कोशिश करें। प्रश्न 62 है कि जिस प्रकार केक का संबंध खाने से है, उसी प्रकार शिकंजी का संबंध किससे है। प्रश्न पढ़ते ही आपको आंसर का पता चल गया होगा, क्योंकि प्रश्न में कोई जान नहीं है, लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यहाँ पर कह रहा है कि जिस प्रकार केक का संबंध खाने से है, जिस प्रकार केक का संबंध किससे है, खाने से, जिस प्रकार केक का संबंध खाने से, उसी तरह से शिकंजी का संबंध किससे है, शिकंजी का संबंध किससे। फ्रेंड्स, आपको पता होगा शिकंजी किसको बोलते हैं। शिकंजी किसको बोलते हैं, जिस तरह से हम लोग अपने घर में नींबू पानी और चीनी मिलाकर शरबत बनाते हैं, उसी तरह से मार्केट में नींबू पानी, शरबत, जलजीरा ये सब मिला करके ए, बर्फ में मिला करके बिकता है, तो उसको हम पीते हैं, हम लोग गर्मी के समय में ज़्यादा पसंद करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कह रहा है कि जिस तरह से केक का संबंध खाने से, तो उसी तरह से शिकंजी का संबंध किससे है, तो शिकंजी का संबंध पीने से होगा। तो आपका आंसर यहाँ पर पीने होगा। आंसर देखेंगे तो ऑप्शन 2 आपको दिखाई दे रहा है।
प्रश्न तिरसठ है कि जिस प्रकार चेहरा का संबंध अभिव्यक्ति से उसी प्रकार हाथ का संबंध किससे है? कह रहा है यहाँ पर कि जिस प्रकार चेहरा का संबंध अभिव्यक्ति से, जिस प्रकार चेहरा का संबंध अभिव्यक्ति से, उसी प्रकार हाथ का संबंध किससे? फ्रेंड्स प्रश्न क्या है कि जिस प्रकार चेहरा का संबंध अभिव्यक्ति से, उसी प्रकार हाथ का संबंध किससे? चेहरा से किसी भी व्यक्ति का उसके अभिव्यक्ति कहने का मतलब उसके हाव भाव का पता चलता है, चेहरा से हाव भाव का। उसी तरह से हाथ से क्या पता चलता है? तो हाथ से संकेत का पता चलता है, हाथ से संकेत का पता चलता है। यानी हाथ चेहरा से उसके अभिव्यक्ति का पता चलता है तो हाथ से संकेत का पता, संकेत यानी हाथ से संकेत निर्देश संकेत देगा और चेहरा से अभिव्यक्ति। तो इस तरह से आपका आंसर यहाँ पर संकेत होगा। ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन फाइव यहाँ पर आपको दिख रहा है, ऑप्शन फाइव आपको दिख रहा है। प्रश्न चौसठ है कि जिस प्रकार पक्षी का संबंध पंख से है उसी प्रकार मछली का संबंध किससे है? जिस प्रकार पक्षी का संबंध पंख से है उसी प्रकार मछली का संबंध किससे? फ्रेंड्स यहाँ पर दिया गया है कि पक्षी का संबंध जिस प्रकार पंख से है, जिस प्रकार पक्षी का संबंध पंख से है उसी प्रकार मछली का संबंध किससे है, उसी प्रकार मछली का संबंध किससे। तो फ्रेंड्स ये प्रश्न ही analogy test का है, तो आपको पता ही होगा कि इस दोनों के बीच जो रिलेशन होगा सेम उसी तरह से रिलेशन ये और आपका जो आंसर यहाँ पर होने वाला है उसके बीच होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कह रहा है कि जिस प्रकार पक्षी का संबंध पंख से उसी प्रकार मछली का संबंध किससे है। तो फ्रेंड्स पक्षी जो होता है उड़ने का काम पंख से करता है, पक्षी जो होता है उड़ने का काम पंख से होता है। तो मछली, मछली तो यहाँ पर तैरने का काम करता है, तो वह तैरने का काम किससे करेगा? तो उसके ए पक्षक यानी साइड वाला अंग जो पाया जाता है जिससे वह पानी को आगे पीछे करता है उसको पक्षक बोलते हैं। तो मछली ए, आगे तैरने का काम पक्षक से करता है। तो आपका आंसर यहाँ पर पक्षक होगा। ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है ऑप्शन फोर। एक बार और देखें, पक्षी, पक्षी का काम, पक्षी जो है उड़ने का काम करता है, तो किससे उड़ने का काम करता है? पंख से। उसी तरह मछली जो है तैरने का काम करता है, तो किससे तैरने का काम करता है? पक्षक से। पक्षक बोलते हैं उसके जो मछली का जो डैना हो, होता है उसको पक्षक बोलते हैं, जिससे वह पानी को आगे पीछे करके तैरने का काम करता है। तो आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन फोर होगा। प्रश्न पैंसठ आपके सामने है कि जिस प्रकार सोनार का संबंध सोना से, जिस प्रकार सोनार का संबंध सोना से, उसी प्रकार लुहार का संबंध किससे है? फ्रेंड्स यहाँ पर कह रहा है कि जिस प्रकार सोनार का संबंध किससे है? सोना से। जिस प्रकार सोनार का संबंध सोना से, उसी प्रकार लुहार का संबंध किससे है? लुहार का संबंध किससे है? तो फ्रेंड्स ये तो बहुत ही आसान प्रश्न है, आपको पता चल गया होगा कि इसका आंसर यहाँ पर क्या होने वाला है। कह रहा है यहाँ पर कि जिस प्रकार सोनार का संबंध सोना से, उसी प्रकार लोहार का संबंध किससे? फ्रेंड्स सोनार यानी सोनार जो होता है वो सोना का काम करता है। सोनार जो होता है वो सोना का या सोना का आभूषण वगैरह जो बनाता है उसको सोनार बोलते हैं। उसी तरह लोहार, लोहार जो होता है लोहा का चीज़ सब बनाता है। लोहार जो होता है लोहा का चीज़ों सब बनाता है। तो इस तरह से आप समझ गए हो कि सोनार का जो संबंध सोना से वही संबंध लोहार का किससे है? लोहा से। तो आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन फोर होगा। क्या दिया हुआ ऑप्शन फोर में? लोहा। प्रश्न छियासठ है कि जिस प्रकार रेत का संबंध जल से है उसी प्रकार महासागर का संबंध किससे है? जिस प्रकार रेत का संबंध जल से है उसी प्रकार महासागर का संबंध किससे? फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ध्यान से, कह रहा है जिस प्रकार रेत का संबंध किससे है? जल से। जिस प्रकार रेत का संबंध जल से, तो रेत का संबंध जल से है तो महासागर का संबंध किससे? फ्रेंड्स इधर वाला ऑप्शन दे दिया है, महासागर इधर वाला, यानी जल और महासागर। आप समझ रहे होंगे कि जल पानी और महासागर जो जल का बहुत बड़ा विशाल रूप होगा वह महासागर कहलाएगा। तो कह रहे हैं फिर जिस प्रकार रेत का संबंध जल से, रेत का संबंध जल से है तो महासागर का संबंध किससे? फ्रेंड्स अब आप सोच रहे होंगे इसको इधर किस की कैसे लिख दिए, तो फ्रेंड्स जिस जल यहाँ पर दिया है तो जल का बड़ा रूप महासागर होता है, इसलिए हमने इसको इधर लिख दिया है। और रेत, रेत ए, ए, रेत ए, ए, बालू का कण बोल सकते हैं उसको, मतलब आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा यहाँ पर प्रश्न को किस तरह से घुमाने का कोशिश किया है कि जिस प्रकार रेत का संबंध जल से उसी प्रकार महासागर का संबंध किससे है। तो फ्रेंड्स रेत और जल में आपको अंतर पता चला, रेत मिट्टी का कण होता है, रेत उसी तरह जल, जल यहाँ पर जल कहने का मतलब कि पानी से एक साधारण छोटा सा बूंद के सेंस में यहाँ पर पता चल रहा है। तो फ्रेंड महासागर से पूछ रहा है तो महासागर रेत छोटा भाग है तो जल लिया है, रेत छोटा हिस्सा है तो जल लिखा है, उसी तरह से यहाँ पर मरुस्थल हो जाएगा, मरुस्थल को हम महासागर लिख सकते हैं इसके सेंस में। रेत कहने का मतलब कि थोड़ा सा कण, मिट्टी का थोड़ा सा कण, तो रेत को एक छोटा भाग में जल ले लिया है। उसी तरह से अगर महासागर को लेंगे तो महासागर के सेंस में यहाँ पर बहुत सारा रेत, तो बहुत सारा रेत जब होगा तो उसको मरुस्थल बोलेंगे। तो इस तरह से यहाँ पर रिलेशन होगा, रेत का जो संबंध जल से वही संबंध मरुस्थल का महासागर से। यानी अब आपको पता चला चल गया होगा कि यहाँ पर हम इसको महासागर इधर क्यों लिखे, रेत यहाँ पर छोटा सा हिस्सा है तो जल दिया है, रेत का बड़ा हिस्सा मरुस्थल होता है, उसी तरह जल का बड़ा हिस्सा महासागर होता है। यानी इस तरह से रिलेशन यहाँ पर पता चल रहा है। तो फ्रेंड्स आप समझ गए होंगे, आपका आंसर यहाँ पर मरुस्थल होगा, जो कि ऑप्शन यहाँ पर फोर दिया गया है। प्रश्न सड़सठ है कि जिस प्रकार मनुष्य का संबंध बच्चे से उसी प्रकार फूल का संबंध किससे है। फिर से देखें, जिस प्रकार मनुष्य का संबंध बच्चे से है उसी प्रकार फूल का संबंध किससे है। क्या कह रहा है प्रश्न कि जिस प्रकार मनुष्य का संबंध किससे है, मनुष्य का संबंध किससे, बच्चे से।
मनुष्य का संबंध बच्चे से, उसी प्रकार फूल का फूल का संबंध किससे? फ्रेंड्स ये जो प्रश्न है analogy test का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। बार बार हम इस बात को वीडियो में दोहराते आ रहे हैं, दोहराते इसलिए आ रहे हैं क्योंकि आपको ध्यान रहे कि प्रश्न आपके लिए बहुत महत्व रखता है और आपको इस प्रश्न को जानना जरूरी है। क्यों ना यह आसान प्रश्न ही हो, लेकिन आपको पता है कि एग्जाम में एक नंबर भी अगर छूट जाता है या धोखा से गलती हो जाता है तो आपका एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाते, यानी आपके लिए एक एक नंबर का बहुत वैल्यू है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सभी प्रश्नों को आप ध्यान से देखें और अच्छी तरह समझने का कोशिश करें। अगर आपको प्रश्न आ भी रहा है तो आप प्रश्नों को बार बार उसको देखें, सीखने का कोशिश करें या रिवीजन करें, क्योंकि आपको पता है कि पढ़ाई का रूल ही होता है, जितना बार आप चीज़ों को पढ़ते हैं देखते हैं उतना कुछ ना कुछ नया उसमें दिखाई देता है। एक बार में किसी को भी पूरा पूरा समझ में नहीं आता है या फिर कुछ ना कुछ बात उसका आपको समझ में नहीं आना निश्चित है। जब चीज़ों को आप बार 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 देखते हैं तो आपको हर बार उसमें कुछ नज़र, कहते हैं ना कि आदमी का नज़रिया कुछ अलग होता है, जो जिस नज़र से देखता है उसी नज़र से उसको नज़र आता है। तो फ्रेंड्स बात सही है, आप जितना बार प्रश्नों को चीज़ों को देखेंगे उतना बार आपको कुछ अजीब कुछ नया उसमें नज़र आएगा, उतना कुछ नया टेक्निक आपके माइंड में विकसित होगा उसको याद रखने का, उसको समझने का। तो फ्रेंड्स आप चीज़ों को बार बार देखें, समझे और वीडियो को स्किप नहीं करें, आप उसको देखते हुए आगे बढ़े। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कह रहा है कि जिस प्रकार मनुष्य का संबंध बच्चे से उसी प्रकार फूल का संबंध किससे, जिस प्रकार मनुष्य का संबंध बच्चे से उसी प्रकार फूल का संबंध किससे। चूंकि analogy test का प्रश्न है तो जो रिलेशन इस दोनों के बीच होता है वही सेम फूल और आपका जो आंसर होने वाला उसके बीच होना चाहिए। तो फ्रेंड्स आप ध्यान से देखेंगे तो कह रहा है यहाँ पर कि मनुष्य का जो संबंध बच्चे से है उसी तरह फूल का संबंध किससे। तो फ्रेंड्स ध्यान से सोचे, मनुष्य, मनुष्य का यानी आदमी का जो छोटा रूप होता है बच्चा होता है। मनुष्य या आदमी बोले उसका छोटा रूप होता है क्या होता है, बच्चा होता है। या फिर ये भी बोल सकते हैं कि मनुष्य से पहले माने मनुष्य बच्चा जब बड़ा होता है तब एक आदमी या फिर मनुष्य बनता है। उसी तरह से फूल, फूल का जो पहले का रूप होता है मतलब फूल बनने से पहले जो बनता है वह क्या बनता है, कली बनता है। फूल बनने से जो पहले बनता है वो कली बनता है। तो आपका आंसर यहाँ पर सिक्सटी ऑप्शन फोर होगा, कली। तो आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन फोर होगा। फिर से देखें कि मनुष्य यानी मनुष्य का जो छोटा रूप होता है वह बच्चा होता है, उसी तरह से फूल का अगर छोटा रूप बोले तो कली होता है। तो आपका आंसर यहाँ पर ऑप्शन फोर होगा, कली। प्रश्न अड़सठ है कि जिस प्रकार अच्छा का संबंध बुरा से है उसी प्रकार सद्गुण का संबंध किससे। क्या है प्रश्न यहाँ पर कह रहा है कि जिस प्रकार अच्छा का संबंध, जिस प्रकार अच्छा का संबंध किससे है, बुरा से है। जिस प्रकार अच्छा का संबंध बुरा से है उसी प्रकार सद्गुण, सद्गुण का संबंध किससे? तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये जो प्रश्न दिया हुआ है यह विलोम शब्द दिया है, अच्छा का विलोम यानी अच्छा का उल्टा बुरा या फिर बुरा का उल्टा अच्छा। उसी तरह से आप सेम यही रिलेशन को लेते हुए सद्गुण, सद्गुण का विलोम यहाँ पर दुर्गुण हो जाएगा, सद्गुण का विलोम यहाँ पर दुर्गुण हो जाएगा। प्रश्न बड़ी आसान था और आप इसको समझ गए होंगे। यहाँ पर कह रहा है कि जिस प्रकार अच्छा का संबंध बुरा से है उसी प्रकार सद्गुण का संबंध किससे, जिस प्रकार अच्छा का संबंध बुरा से है उसी प्रकार सद्गुण का संबंध किससे। तो फ्रेंड्स अच्छा का विलोम बुरा होता है या फिर बुरा का विलोम अच्छा होता है, उसी तरह से सद्गुण का विलोम दुर्गुण होता है, दुर्गुण का विलोम सद्गुण, यानी ए, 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 सद्गुण का जो विलोम होगा वही आपका आंसर होगा। तो आंसर आपको यहाँ पर दिखाई दे दिया दुर्गुण, ऑप्शन में देखेंगे तो ऑप्शन टू आपको आंसर दिया गया है। प्रश्न उनहत्तर है कि जिस प्रकार क्रिकेट का संबंध बैट से उसी प्रकार हॉकी का संबंध किससे? जिस प्रकार क्रिकेट का संबंध बैट से उसी प्रकार हॉकी का संबंध किससे? फ्रेंड्स यहाँ पर क्या कह रहा है कि जिस प्रकार क्रिकेट का संबंध, क्रिकेट का संबंध किससे है? बैट से। जिस प्रकार क्रिकेट का संबंध बैट से उसी प्रकार हॉकी का संबंध किससे? तो फ्रेंड्स आपको पता होगा कि क्रिकेट खेलने के लिए हमको लोग बैट का यूज करते हैं। क्या करते हैं? क्रिकेट खेलने के लिए हम लोग बैट का यूज करते हैं। उसी तरह से हॉकी खेलने के लिए किसका यूज करेंगे? हॉकी खेलने के लिए आपको पता होगा कि इसमें बॉल दिया है, फील्ड दिया है, प्लेयर दिया है, पुश दिया और स्टिक दिया है। तो हम लोग हॉकी खेलने के लिए स्टिक का यूज करते हैं, यानी बैट बॉल क्रिकेट बैट से खेला जाता है तो हॉकी स्टिक से खेला जाता है। तो आपका आंसर यहाँ पर स्टिक होगा, ऑप्शन आपको दिख जाएगा, ऑप्शन फोर आपका यहाँ पर आंसर होगा। प्रश्न सत्तर है कि जिस प्रकार टीला का संबंध पहाड़ से उसी प्रकार झाड़ी का संबंध किससे? जिस प्रकार टीला का संबंध पहाड़ से है उसी प्रकार झाड़ी का संबंध किससे? यहाँ पर दे रहा है टीला, जिस प्रकार टीला का संबंध किससे है? पहाड़ से है, उसी प्रकार झाड़ी का संबंध किससे है? फ्रेंड्स यहाँ पर भी आप देखेंगे तो विलोम के सेंस में ही है, उल्टा के सेंस में, टीला छोटा रूप तो पहाड़ बड़ा रूप, टीला छोटा रूप तो पहाड़ बड़ा रूप। उसी तरह झाड़ी जो है छोटा रूप है, झाड़ी जो है छोटा रूप है तो इसका बड़ा रूप जंगल हो जाएगा, इसका बड़ा रूप जंगल हो जाएगा। यानी टीला, जिस प्रकार टीला का संबंध पहाड़ से उसी तरह से झाड़ी का संबंध आपको जंगल से होगा। यानी टीला छोटा रूप है तो इसका बड़ा रूप पहाड़ दिया गया, सेम उसी तरह से झाड़ी छोटा रूप है तो इसका झाड़ी जब बहुत बड़ा झाड़ी को लेंगे तो उसको जंगल बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपका आंसर यहाँ पर जंगल होगा। और ऑप्शन देखेंगे तो फ्रेंड्स यह चूंकि पेज के लास्ट में यह प्रश्न दिया हुआ है तो दो ऑप्शन तो यहाँ पर है, दो ऊपर में है। तो फ्रेंड्स इसका आंसर जंगल होगा और आप बुक पलटेंगे तो आपको आंसर ऑप्शन थ्री में दिखाई देगा। क्योंकि आपको ऑप्शन से मतलब आप तो यहाँ पर प्रश्न को समझ गए, लेकिन ऑप्शन इसलिए दिखा दे ताकि आप अगर बुक में बनाए तो आपको ऑप्शन देखने से आपको संतुष्टि मिल जाता है और आप जान जाते कि हाँ इसका आंसर यहाँ पर दिया गया है। तो फ्रेंड्स ये प्रश्न सेवेंटीन इस वीडियो का लास्ट प्रश्न था और इसी के साथ आज के वीडियो का अंत करते हैं। आशा करते हैं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें। अगर कुछ आपके मन में बात हो तो कमेंट करें और मेरे चैनल पर नया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में अगले प्रश्न के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
फ्रेंड्स, कैसा लगा आज का वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe करना ना भूलें।